Hello everyone, Kamal Subedi this side and I welcome you all to my another podcast. So आज इस PODCAST में हम बात करने वाले हैं how to talk confidently. बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको प्रॉब्लम आती है, यार मुझे बात तो करनी है बट कैसे लोगों से कॉन्फिडेंटली बात करूँ। एंड जब हम बिजनेस की बात करते हैं तो बिजनेस के अंदर मैक्सिमम लोगों से, मार्केटिंग बिजनेस के अंदर खासकर हमें अननोन लोगों से भी बात करनी पड़ती है। लोगों का वहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस लूज होता है। आज इस PODCAST के अंदर हम इसका सोल्यूशन निकालने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करोगे। तो इसको आपने बिल्कुल ध्यान से फोकस्ड होकर आगे सुनना है। देखो, अगर हम कॉन्फिडेंस की बात करें तो सबसे पहले आपका मतलब क्या है कॉन्फिडेंस से? आप क्या मानते हैं कि कॉन्फिडेंट बंदा कौन होता है? कॉन्फिडेंट बंदा वो होता है जो अपनी दिल की बात या फिर अपनी नॉलेज किसी भी सामने बंदे के आगे बहुत तरीके से रख सके, जिसके कारण सामने वाले बंदे को ऐसा लगे कि ये जो बता रहा है वो चीज़ सही है। मतलब वो होता है रियल कॉन्फिडेंस कि अपने दिल की बात, अपने मन की बात किसी के भी आगे आप बिल्कुल बिना डरे आप उसको बता पा रहे हो, उसको कहते हैं हम रियल कॉन्फिडेंस। अब होता क्या है कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी आती क्यों है? आपको याद होगा हमारा जो स्कूल टाइम हुआ करता था, स्कूल टाइम पे सिर्फ दो तीन लोग हमारे क्लासरूम में बोलते थे और वो वो लोग होते थे जो टॉपर्स होते थे। एंड हमारे जो स्टूडेंट्स होते थे, बाकी स्टूडेंट्स होते थे, वो पीछे बैक बेंचर होते थे या मिडल बेंचर्स होते थे, वो ज़्यादा बात नहीं कर पाते थे। सो टीचर्स भी उन्हीं को ही मौका देते थे जो टॉप करते थे। क्यों? क्योंकि भाई उनके पास नॉलेज है और वो कॉन्फिडेंटली बोल पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं स्कूल टाइम से ही जो बैक बेंचर है या मिडल बेंचर्स है उनको कम दिया गया, जिसकी वजह से वो धीरे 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 अपने लाइफ में कॉन्फिडेंस को लूज करने लगे। वहाँ से ये चीज़ पैदा हुई। एंड मुझे अभी तक याद है मेरा स्कूल टाइम, मैं भी भाई ज़्यादा नहीं बोला करता था। एंड मुझे याद है जब टीचर मुझे खड़े होके बोलता था भाई ये लेसन को रीड आउट करो, तो मेरे पैर कांपने लग जाते थे। अगर मुझे अपने दोस्तों से बात करनी हो तो मैं कॉन्फिडेंटली बात करता था, बट वहीं पे चार लोग, दस लोग या पचास लोग सामने खड़े हो जाए ना, तो भाई मेरे पैर कांपने लग जाते थे, पसीना आने लग जाते थे कि भाई ये क्या हो रहा है मेरे साथ। बट मैंने अपने कॉन्फिडेंस को किस तरीके से बूस्ट किया ये मैं अब आपको बताने लगा हूँ। अब इसको इंप्लीमेंट अगर आपने किया तो डेफिनेटली आप भी कॉन्फिडेंस को बूस्ट करोगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए आगे आपको चाहिए, that is knowledge. किसी भी फील्ड में या किसी भी चीज़ के ऊपर आप डिस्कस करना चाहते हो किसी भी बंदे की ना, किसी भी बंदे से ना, तो आपको उसकी सटीक नॉलेज होनी चाहिए। अगर मैं मार्केटिंग की बात करता हूँ आज के टाइम पे, तो मुझे उसकी फुल नॉलेज है, प्रॉपर नॉलेज है, तभी मैं किसी को बता पाऊंगा वो चीज़। ऐसे ही आपको अपने बिजनेस से रिलेटेड, आपको अपने एजुकेशन के रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो जिसमें आप लोगों को बताना चाहते हो वो चीज़, उसकी प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। बहुत सारे लोग नॉलेज के बिना जब लोगों से बात करते हैं तो कॉन्फिडेंस तो भाई लूज हो गई। तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको प्रॉपर तरीके से फुल नॉलेज लेनी है। अब मानो आपने नॉलेज ले ली है ना, तीन चीज़ें उसके आगे काम करती है, that is practice, practice, practice.
ये प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है जो अंदर परफेक्शन को लाती है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि भाई मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट ही अच्छा हो जाए, बट ऐसा नहीं है पॉसिबल। हमें जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे उस चीज़ की ज़्यादा से ज़्यादा, तब तक हमारे अंदर वो परफेक्शन आ ही नहीं सकती। फर्स्ट टाइम किसी का भी अच्छा नहीं था। आज आप जितने भी अच्छे स्टार्स को देख रहे हो, क्रिकेटर्स को देख रहे हो, जितने भी लोगों को, बढ़िया लोगों को आज आप देख रहे हो ना भाई, उन सब ने एक टाइम पे बहुत तगड़ी मेहनत प्रैक्टिस करी है। तो वो प्रैक्टिस आप लोग करने पड़ेंगे। अब आप प्रैक्टिस करोगे कैसे? बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई मैं कैसे बात करूं लोगों से, मुझे बताओ तो। तो अब मानो कि आप किसी वेडिंग किसी भी वेडिंग सेरेमनी में जा रहे हो, किसी भी ऐसी पार्टी में जा रहे हो जहाँ पे आपके रिश्तेदार आपसे मिल रहे हैं, आपके जैसे एज यंगस्टर्स आपसे मिल रहे हैं, तो ट्राई करो उनसे दो तीन बातें निकलवाने की। मतलब आप जस्ट बात कर सकते हो हेलो हैंडशेक करने के बाद कि भाई आप आ, कौन से स्कूल से पास आउट हुए हो, अच्छा आगे क्या सोचा है, ओके। मतलब ये जो ओपनर्स होते हैं ना, जहाँ से सामने वाला बंदा खुल के बोले, तो इससे क्या होगा कि आप कॉन्फिडेंटली अगर किसी सामने बंदे से ओपनर बोल रहे हो कि भाई आप करते क्या हो, तो सामने वाला बंदा आपको जब बता रहा है तो वहां से आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। सेकंड चीज, वीडियोस क्रिएट करना स्टार्ट करो, क्योंकि अभी जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरीज है ना वो वीडियोस की है। बंदे बहुत ज़्यादा वीडियोस देखते हैं, तो अगर आप वीडियोस में अच्छा बोलने लग गए ना तो आपका कॉन्फिडेंस लोगों के आगे भी दिखेगा, झलकेगा। तो ये चीज़ आपने अगर इंप्लीमेंट करी तो डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट होने वाला है। सो, अगर ये PODCAST आपको वैल्यूबल लगा है तो LIKE कर दो ताकि मुझे पता लगे। एंड ये PODCAST अगर आपने एंड तक सुना है तो Comment बॉक्स में ज़रूर टाइप करना कि आपको इस पूरे PODCAST में कौन सी लाइन सबसे बढ़िया लगी। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आ रहे हो तो subscribe भी कर सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम पे ऐसे वैल्यूबल PODCAST लेके आने वाला हूँ आप सभी के लिए। Stay tune, thank you so much.